Hello friends, welcome to my channel Ratan Baisa ki rasoi. तो आज हम फ्रेंड्स बनाएंगे जो गुरुद्वारा में मिलता है ना कड़ा प्रसाद, वो इसे बनाना बहुत ही सिंपल है। ये बहुत ही सिंपल डिलीशियस लाजवाब रेसिपी है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे दो निवेदन है। पहला कि लॉकडाउन का पालन करें, घर पे रहे, और दूसरा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ले लेंगे एक पैन। पैन में हम डाल देंगे एक कप शुद्ध देसी घी और एक कप गेहूं का आटा। छान के लेना है। एक कप ग्लास कटोरी आपको फिक्स माप के लिए रख देना है। अब हम गैस की फ्लेम को लो मीडियम रखते हुए इस स्पैचुला से इस तरह से चलाते हुए जब तक इसका सुनहरा कलर ना आ जाए हम इसे अच्छे से भून लेंगे। गैस की फ्लेम आपको यहाँ पे लो मीडियम ही रखनी है और इसे छोड़ना बिल्कुल नहीं है। अब हम दूसरे गैस पे जो है उसी मेजरिंग कप से दो कप गर्म पानी रख देंगे। तो एक और हम आटे को भून लेंगे और दूसरी ओर पानी भी गर्म कर लेंगे। ये देखिए आटा जो है अच्छे से भुन चुका है, इसका कलर आप देख सकते हैं, मैंने आपको जूम करके बताया है। अब हम इस स्टेज पे दो टेबलस्पून ड्राई फ्रूट का मसाला डालेंगे। आप ड्राई फ्रूट काट के भी डाल सकते हैं या आप कुछ भी नहीं डालेंगे तो भी ये बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बनेगा। तो अब हम इस ड्राई फ्रूट के मसाले को कर देंगे अच्छे से मिक्स। अब हम ऐड करेंगे इसमें गरम पानी। गैस की फ्लेम मैंने यहाँ पे लो मीडियम ही रखी है। आटा अगर आपका अच्छे से भुन चुका है तो इसमें कोई भी लम्स नहीं पड़ेगा। स्पैचुला को आपको स्पीड से चलाना है। अब बाकी का बचा हुआ पानी भी हम इसमें ऐड कर देंगे। आप चाहे तो इस गर्म पानी के अंदर ही शक्कर को ऐड करके सिरप बना के इसमें ऐड कर सकते हैं, या फिर आप शक्कर मेरी तरफ पीछे से भी ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए आटे ने जो है पूरा पानी सोख लिया है। अब ये स्पैचुला को भी बिल्कुल नहीं चिपक रहा है। तो अब हम इस स्टेज पे डाल देंगे शक्कर। मैंने यहाँ पे एक कप से थोड़ी कम शक्कर का इस्तेमाल किया है। अगर आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो शक्कर की क्वांटिटी आप समान ले सकते हैं, यानी कि एक कप आटा है तो एक कप चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम चीनी को अच्छे से इसके अंदर घुलने देंगे। जब भी दिल करे तब भी फ्रेंड्स आप बना के खा सकते हैं। भगवान जी को भोग लगाने के लिए कुछ ही मिनटों में ये आपका प्रसाद बन के रेडी हो जाता है। अब हम दो इलायची को कूट के डाल देंगे। ये देखिए ये हमारा गुरुद्वारे में खाए जाने वाला और घर में भगवान जी को भोग लगाए जाने वाला कड़ा प्रसाद बनके रेडी हो चुका है। गैस की फ्लेम कर देंगे ऑफ और इसे हम एक सर्विंग प्लेट में निकाल देंगे। Ingredients जो है फ्रेंड्स मैं डिस्क्रिप्शन में देती हूँ, तो उसी माप और उसी तरीके से बनाइए तो बहुत ही टेस्टी लाजवाब बनेगा।